बता दें संभल से, जहां पर संभल हिंसा पर पुलिस की तरफ से लगातार एक्शन लिया जा रहा है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे संभल से, हिरासत में जामा मस्जिद का सदर जफर अली हिंसा के लिए प्रशासन को जिम्मेदार ठहराया था प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, जिसके बाद पुलिस के द्वारा कार्रवाई करते हुए जामा मस्जिद के सदर जफर अली को हिरासत में लिया गया है। कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस कर प्रशासन को जिम्मेदार ठहराया था, जिसके बाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए सदर जफर अली को हिरासत में लिया है।
संभल में भले ही अब हालात सामान्य हो गए हों, लेकिन हिंसा को लेकर जो तस्वीरें अब तक सामने आई हैं वो कई तरह के सवाल खड़े कर रही हैं। आप देख रहे हैं ना कैसे उपद्रवियों ने तांडव मचाया था, जिसके बाद पुलिस ने एक्शन लिया और उपद्रवियों पर कार्रवाई जारी है। उपद्रवियों ने पुलिस पर पत्थर बरसाए और फिर आगजनी की। संभल में मस्जिद सर्वे के दौरान हुई हिंसा की ये तस्वीरें वहां के भयावह हालात दिखाने के लिए काफी है। उग्र भीड़, जलती हुई गाड़ियां और भयानक पत्थरबाजी साफ साफ देखी जा सकती है। संभल में हालात इतनी तेजी से बिगड़े कि पुलिस को उन्हें सामान्य करने में कड़ी मशक्कत करनी पड़ी। दरअसल चौबीस नवंबर की सुबह सुबह प्रशासनिक टीम संभल के jama masjid में सर्वे के लिए पहुंची थी। ये सर्वे विवादित स्थल और पुरातत्व से जुड़ी जानकारी इकट्ठा करने के मकसद से किया जा रहा था। शुरुआत में हालात सामान्य थे, लेकिन देखते ही देखते दो से तीन हजार लोग मस्जिद के आसपास इकट्ठा हो गए। भीड़ और पुलिस के बीच तीखी बहस हुई और फिर मामला पत्थरबाजी तक पहुंच गया।
तहसीलदार की गाड़ी है उसको भी पथराव किया गया था, तो पूरी तरीका से गाड़ी तोड़ दी गई है। मेरे पीछे जो गाड़ी खड़ी है वो तहसीलदार चंदौसी की बताई जा रही है, जो कि भीड़ ने इस पर पथराव किया और उसे गाड़ी तोड़ दिया पुलिस।
jama masjid में सर्वे करने के लिए पहुंची टीम पर भीड़ ने पथराव कर दिया। इसके बाद बवाल बढ़ता चला गया। उग्र भीड़ का तांडव ऐसा था कि उन्होंने गाड़ियां फूंकना शुरू कर दी। भीड़ से पुलिस प्रशासन लगातार शांति बनाने की अपील करता रहा, लेकिन उपद्रवियों की भीड़ पत्थरबाजी से बाज नहीं आई। प्रशासन ने हालात संभालने के लिए आंसू गैस के गोले छोड़े, लोगों को तितर बितर करने की कोशिश की। गलियों में जगह जगह पथराव हो रहा था। उग्र भीड़ लगातार गाड़ियों को आग के हवाले कर रही थी। भीड़ को खदेड़ने के लिए पुलिस ने लाठियां भी भांजी। तीन घंटे से ज्यादा वहां पर हालात बेकाबू रहे। एक तरफ संभल सुलग रहा था, दूसरी तरफ सियासी रोटियां भी सेकी।
जो घटना हुई है, हमारे सांसद ज़ियाउर रहमान जब संभल में ही नहीं थे और उसके बावजूद भी उन पर एफ I R दर्ज करना, ऐसा उदाहरण कभी किसी को मिला होगा देखने को, सुनने को? एक पुलिस ऑफिसर ये कह रहा हो कि नेता बनना छोड़ दो, नेताओं का सहारा लेना छोड़ दो, किसके लिए भाषा थी वो? और मैं ये कहना चाहता हूँ, हालांकि सब जानकारी आपके पास है।
दुर्भाग्यपूर्ण है, घटना नहीं होनी चाहिए और जो माननीय न्यायालय का आदेश है वो सभी को मिलकर मानना चाहिए। और आज वहाँ पर शांति व्यवस्था है और विपक्ष को संभल में राजनीति से बचना चाहिए।
दूसरी तरफ इस पूरे मामले को लेकर ए I am I am chief ने प्रदेश सरकार पर कई गंभीर आरोप लगाए, जिस पर बी जे पी ने पलटवार किया है।
दूसरा यह है कि एक बार तो आपने गलत ऑर्डर दिया, सर्वे हो गया। दूसरा सर्वे जबकि आपने किसी को इत्तला नहीं दी। तीसरी बात यह है कि पुलिस का ये काम था कि मस्जिद कमेटी को कॉन्फिडेंस में लेते या वहाँ की पीस कमेटी को। चौथी बात यह है कि जो सर्वे करने लोग आ रहे हैं वो प्रोवोकेटिव स्लोगन्स लगा कर आ रहे हैं, वो वीडियो उसका है, पब्लिक डोमेन में है। तो ये जो फायरिंग हुई है ये फायरिंग नहीं है, मर्डर है और जो भी ऑफिसर्स इन्वॉल्व है उनको सस्पेंड करना चाहिए और एक सिटिंग हाई कोर्ट जज से उसकी इंक्वायरी होनी चाहिए। ये सरासर गलत है, जुल्म हो रहा है वहां पर तो संभल में।
मैं तो यही कह रहा हूं, विपक्ष आज संसद के अंदर क्यों हंगामा कर रहा है? इन्हीं के कारण तो ये दुर्घटना घटी है। ये तुष्टिकरण की नीति करते हैं। आज संभल की घटना के पीछे कौन खड़ा है? ये विपक्ष ही तो खड़ा, चाहे सपा हो चाहे कांग्रेस हो। ये आखिर एकाएक भीड़ कहां से आई? आखिर सरकारी अधिकारियों को काम से किसने इतनी बड़ी भीड़ लाया? ये वहां के सांसद, वहां के विधायक के बेटे, वहां के अन्य लोगों ने, जो कट्टरपंथी लोग हैं, उन लोगों ने जानबूझ करके, जैसे कभी गोधरा में किया था, ट्रेन को जलाया था, उसी तरह से संभल को जलाना चाहते।
संभल हिंसा के बाद पुलिस की टीमें मुस्तैद है और लखनऊ से लेकर जिले के आला अधिकारी पूरे हालातों पर अपनी नजर बनाए हुए हैं। इस मामले में पुलिस की ताबड़तोड़ कार्रवाई भी जारी है, जिससे इतना साफ है कि जिन्होंने हिंसा फैलाने की कोशिश की वो बख्शे नहीं जाएंगे और जल्द इस घटना के दोषी पुलिस की गिरफ्त में होंगे।
पुलिस फोर्स पूरा यहाँ पर डिप्लॉय है। ये शाही jama masjid के पीछे की नज़ारा है और यहीं पर जो पथराव था वो हुआ था। यहीं पर टीयर गैस के गोले दागे गए थे और तीन जगह से अलग अलग जो टुकड़ियाँ आई थी इसी जगह पर इकट्ठा हुई थी। यही वो समय था, उसका चौबीस घंटे बाद की तस्वीरें हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं। वीडियो जर्नलिस्ट अमित कुमार के साथ हिमांशु शर्मा, News State, संभल।
चलिए बढ़ते आगे। संभल हिंसा पर सपा सांसद का बड़ा बयान सामने आया। सपा सांसद जियाउर रहमान बर्क का बड़ा बयान सामने आया। तो संभल से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, घटना साजिश के तहत घटी है, बर्क की तरफ से कहा गया मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है और मुसलमानों को परेशान किया जा रहा है। जियाउर रहमान बर्क की तरफ से यह बड़ा बयान सामने आया संभल हिंसा को लेकर। उन्होंने कहा कि घटना साजिश के तहत घटी है और मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है, मुसलमानों को परेशान किया जा रहा है। तो सपा सांसद जियाउर रहमान बर्क का बड़ा बयान सामने आया है। घटना को उन्होंने साजिश करार दिया है और जानबूझकर मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है। तो संभल हिंसा पर सपा सांसद का बड़ा बयान।
जो घटना घटी है वो साजिश के तहत घटी है और हमें अफसोस है कि इस प्रदेश और देश के अंदर मुसलमान अपने आप को असहाय महसूस कर रहा है और उनको टारगेट करके के उनके साथ में जो जुल्म ज़्यादती की जा रही है वो अफसोसजनक है। इस प्रदेश और देश में कानून की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं। प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट जो कि पार्लियामेंट में उन्नीस सौ इक्यानवे में बन गया था, उसके बावजूद उसका पालन नहीं हो रहा और हमें अफसोस है कि पार्लियामेंट ने अभी तक उसके खिलाफ कोई कदम नहीं उठाया। मैं मांग करूँगा, आज सदन में भी इस मसले को उठाऊँगा और माननीय सर्वोच्च न्यायालय से भी ये अपील करना चाहता हूँ कि इसमें संज्ञान ले और जो अधिकारी इसमें संलिप्त हैं, जिन्होंने इस घटना को अंजाम देने में पूरी तरह से हैं, जिन्होंने हमारे नौजवानों की हत्या की है और सरकारी असले के साथ साथ प्राइवेट असलों से गोली चलाई है, उनके खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्ज होना चाहिए, उनको सलाखों के पीछे भेजना चाहिए जिससे कि उनको इंसाफ मिल सके, उनके परिवार वालों को, और आने वाले समय के अंदर कोई संविधान के और कानून के साथ खिलवाड़ नहीं कर सके।
लेकिन पुलिस कह रही है कि वहां पर जो है सो कानून के अनुसार से काम हो रहा था, कोर्ट के आदेश के बाद ही काम हुआ है।
मैं पूछना चाह रहा हूँ, कानून के अनुसार अगर काम हो रहा था तो मुझे बताएं कि जब एक सर्वे और विद इन सेम डे जिस दिन ऑर्डर हुआ उसी दिन सर्वे करने के लिए इतनी जल्दी क्या आती? क्या कोर्ट का ऐसा आदेश था कि सेम डे आप विद इन वन आवर के अंदर आपको सर्वे करना है? इतनी इमरजेंसी क्या थी कि आप विद इन वन वीक भी सर्वे कर सकते थे, टू थ्री डेज कर सकते थे। लेकिन एक सर्वे कंप्लीट होने के बाद डी एम एस पी और सब कमिश्नर जो कि सर्वे कमिश्नर थे, उन्होंने कहा हमारा सर्वे कंप्लीट हो गया। हमने पूछा कुछ करना हो तो अभी फाइनल कर लो, बोले नहीं कंप्लीट हो चुका, हम सिर्फ रिपोर्ट जमा करेंगे। दूसरा सर्वे करने की आवश्यकता क्या थी? दूसरा सर्वे अगर वो करना चाहते थे तो कोर्ट का आदेश लेते, उसके बाद सर्वे करते। अगर अपनी तानाशाही पे वो लोग अड़े हुए थे फिर भी सर्वे करना था तो एक समन्वय समिति बनाते, लोगों को आपस में मिलकर के उसके बाद कॉन्फिडेंस में लेके करना चाहिए था। एक मॉब की शक्ल में जय श्री राम के नारे लगा करके आप सर्वे करने जा रहे हो, लोगों के अंदर क्या मैसेज देना चाहते थे?
कह रहे हैं वहाँ साजिश।
तो संभल हिंसा को लेकर सपा सांसद जियाउर रहमान बर्क की तरफ से आरोप लगाया गया है कि यह साजिश के तहत घटना घटी है, मुसलमानों को बेवजह परेशान करने के लिए यह साजिश रची गई।
वहीं संभल में उन्नीस नवंबर को हिंदू पक्ष की ओर से न्यायालय में एक याचिका दायर की गई थी, जिसमें कहा गया था कि जामा मस्जिद ही हरिहर मंदिर है और उसी को लेकर कोर्ट की तरफ से सर्वे का जब आदेश दिया गया, दोबारा से टीम जब सर्वे करने के लिए पहुंची उस दौरान हिंसा भड़की थी, जिसमें कहा गया था कि संभल की जो शाही जामा मस्जिद है वो हरिहर मंदिर है, हिंदू पक्ष की तरफ से दावा किया गया था। इसके बाद कोर्ट ने मस्जिद के सर्वे का आदेश दिया था और इसी मामले में सर्वे भी किया गया। उनतीस नवंबर तक सर्वे की रिपोर्ट कोर्ट में सबमिट भी करनी है। तो उन्नीस नवंबर को हिंदू पक्ष की ओर से सिविल सीनियर डिवीजन चंदौसी न्यायालय में याचिका दायर की गई थी, जिसमें कहा गया था संभल की शाही जामा मस्जिद हरिहर मंदिर है, जिसको लेकर कोर्ट में सुनवाई हुई और जब सर्वे करने के लिए दोबारा से टीम पहुंची उस दौरान जमकर पथराव किया गया उपद्रवियों के द्वारा।
उन्नीस नवंबर को संभल के सीनियर सिविल डिवीजन चंदौसी न्यायालय के अंदर ये दावा हिंदू पक्ष की तरफ से रखा गया था। जो शाही जामा मस्जिद है यहाँ कभी श्री हरिहर मंदिर हुआ करता था। उसके बाद टीम को सर्वे करने की अनुमति दी गई, एडवोकेट कमीशन का गठन हुआ और मंगलवार को पहला सर्वे किया गया। इस वक्त हम शाही जामा मस्जिद के बाहर ही मौजूद हैं। तस्वीरें आप देख सकते हैं शाही जामा मस्जिद की, जिसके बारे में ये बताया गया कि बाबर के शासनकाल में पंद्रह सौ उनतीस में यहाँ शिव हरिहर मंदिर हुआ करता था और उसके बाद इस पर मस्जिद का निर्माण कार्य कर लिया गया और इसी अपील के बाद जो एडवोकेट कमीशन है उसका गठन हुआ और उसके बाद यहाँ सर्वे कर लिया गया है। सर्वे पूरा होने के बाद जो हिंदू पक्ष है उनका दावा है कि अंग्रेजों का जो लिखा पढ़ी है उसके अंदर बाकायदा ये बताया गया है ये मंदिर की ज़मीन है। हालांकि जो मुस्लिम पक्षधर हैं उनका साफ तौर पर कहना है अगर ऐसा कोई रिकॉर्ड उनके पास है तो उसको सामने लाया जाए। अंदर की सर्वे रिपोर्ट पूरी हो चुकी है। उस रिपोर्ट को उनतीस तारीख को यानी आने वाली उनतीस नवंबर को सर्वे रिपोर्ट को सबमिट करना है और सर्वे रिपोर्ट सबमिट होने के बाद जो बेंच है वो ये देखेगी कि वाकई यहाँ से कोई ऐसे साक्ष्य मिले हैं जिससे ये कहा जा सके कि बाबर के समय में यहाँ मंदिर हुआ करता था श्री हरिहर, जिसके बाद इसे तोड़कर यहाँ मस्जिद बना ली गई। तो वो जो भी साक्ष्य हैं अगर ऐसे निकलकर सामने आते हैं उसके बाद आदेशों का पालन कराया जाएगा। अब देखना हो, होगा किस तरह का सर्वे यहाँ से लिया गया है और सर्वे रिपोर्ट के अंदर क्या कुछ निकलकर सामने आता है, इस बात का इंतजार रहेगा। लेकिन फिलहाल उनतीस नवंबर को सर्वे रिपोर्ट को सबमिट करना है। जो दो सर्वे यहाँ पर किए गए हैं, एक सर्वे आपको बता दें बीते मंगलवार को हुआ था, जबकि दूसरा सर्वे कल हुआ था और दोनों ही सर्वे पूरे कर लिए गए हैं। जो एडवोकेट हैं विष्णु शंकर जैन, उनकी तरफ से ये दावा साफ तौर पर किया गया है कि तमाम ऐसे सबूत यहाँ से इकट्ठे किए गए हैं और उन्हीं सबूतों के आधार पर वो ये कहते नजर आ रहे हैं कि ये जो शाही जामा मस्जिद है यहाँ कभी श्री हरिहर मंदिर हुआ करता था। अब देखना होगा कोर्ट किस तरह का आदेश आगे सुनाता है। वीडियो जर्नलिस्ट अमित कुमार के साथ हिमांशु शर्मा, News State, संभल।
और संभल हिंसा के मामले में एस पी सांसद जियाउर रहमान बर्क और एस पी विधायक के बेटे सोहेल पर पुलिस ने एफ I R दर्ज की है। सी सी टी वी फुटेज के माध्यम से अन्य आरोपियों की भी पहचान की जा रही है। अब तक पच्चीस लोगों को गिरफ्तार किया गया है। News State संवाददाता की ये ग्राउंड रिपोर्ट देखिए।
संभल में जो कल पथराव हुआ था, उस पथराव को जो म्युनिसिपल पार्टी की टीम है लगातार इकट्ठा करते हुए दिखाई दे रही है। तस्वीर आप देखेंगे तो आप इसमें देख सकते हैं किस तरह से जो ट्रैक्टर ट्रॉली है इसके अंदर जो म्युनिसिपल पार्टी की टीम है उनके द्वारा यहाँ पर तमाम चप्पलें जो सड़कों पर पड़ी हुई थी पथराव के बाद, उसके बाद यहाँ पर जो पत्थर हुए थे, पत्थर सड़क सड़कों पर पड़े हुए थे, उन सबको इकट्ठा करने के बाद यहाँ से ले जाया जा रहा है ताकि इसका इस्तेमाल दोबारा से ना हो सके। अलग अलग जगह से जो संभल का इलाका है, जहाँ जहाँ पत्थरबाजी देखने को मिली वहाँ वहाँ म्युनिसिपल पार्टी की टीम पहुँच रही है और इस तरह से सड़कों को साफ करने का काम लगातार जारी है। और जितनी भारी संख्या में या जो मलबा हुआ उसको इकट्ठा करने का काम फिलहाल यहाँ पर म्युनिसिपल पार्टी की की टीम जो है वो करती दिखाई दे रही है। जो लोकल लोग हैं यहाँ के, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं। सर, यही के हैं आप लोकल संभल के, क्या कहेंगे? ईंट पत्थर चप्पल जूते सब लेकर जा रही है म्युनिसिपल पार्टी की टीम, कितने बड़े स्तर पर कल बलवा हुआ था?
इसी से अंदाजा लगा लीजिए, आप देख रहे हो ईंट पत्थर से अंदाजा लगा लीजिए, जितने ईंट हैं इतने आदमी होंगे, इतने चप्पल हैं, और क्या।
तो पूरी कोशिश की गई थी पुलिस प्रशासन पर हमला करने की हर तरह से।
ये गलत था। प्रशासन ने रोकना चाहिए, प्रशासन तो हमारी सेफ्टी के लिए है, हमारी सहायता के लिए है।
अभी हालात कैसे बने हुए हैं, क्या कहेंगे? अब सब कुछ ठीक है, सामान्य हो गए?
हाँ, सामान्य है, इस समय सब स्थिति सामान्य है।
सामान्य है।
हम्म।
लोगों से क्या अपील की जा रही है? आप सबसे भी अपील की गई होगी।
अपील करी जाएगी शांति बनाए रखें अपना, और क्या है।
बिल्कुल,
बिल्कुल।
शांति में सब कुछ है, सब कुछ नहीं है, शांति में सब कुछ है।
शांति में ही सब कुछ है। आप क्या कहेंगे भैया, क्या एक तरह से अघोषित कर्फ्यू सा लगा हुआ है संभल में, जो जामा मस्जिद है वहां पर?
हाँ, कर्फ्यू तो है, कर्फ्यू तो है। हाँ,
अभी स्थिति को सामान्य होने में कितना और समय लगेगा एक तरह से देखा जाए?
जाएगा थोड़ा, अभी एकदम तो ना है, जल्दी नॉर्म नॉर्मल हो जाएगा, कुछ ना जल्दी हो जाएगा।
जल्द ही नॉर्मल हो जाएगा, ये संभावना जताई जा रही है। और साफ तौर पर हमने आपको दिखाया कि किस तरह से म्युनिसिपल पार्टी की टीम जो है वो जगह जगह से जो पत्थरबाजी हुई उन पत्थरों को इकट्ठा करके ले जा रही है, जो चप्पलें सड़कों पर पड़ी हुई हैं उनको वहां से इकट्ठा करके ले जा रही हैं, जो इस बात का सबूत साफ तौर पर है कि कल कितने बड़े स्तर पर बलवा हुआ था। वीडियो जर्नलिस्ट अमित कुमार के साथ हिमांशु शर्मा, News State, संभल।
वही संभल हिंसा के मामले पर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह की भी प्रतिक्रिया सामने आई। इसके अलावा उन्होंने अखिलेश यादव पर भी जमकर निशाना साधा। क्या कुछ कहा सुनाते हैं आपको।
गिरिराज सिंह जी हैं, उनसे बात करते हैं। सर, संभल में जो घटना घटी है तो सीधा आरोप वहां की राज्य सरकार पर सपा की तरफ से लगाया जा रहा है।
मैं तो यही कह रहा हूं, विपक्ष आज संसद के अंदर क्यों हंगामा कर रहा है? इन्हीं के कारण तो ये दुर्घटना घटी है। ये तुष्टिकरण की नीति करते हैं। आज संभल की घटना के पीछे कौन खड़ा है? ये विपक्ष ही तो खड़ा, चाहे सपा हो चाहे कांग्रेस हो। ये आखिर एकाएक भीड़ कहां से आई? आखिर सरकारी अधिकारियों को काम से किसने इतनी बड़ी भीड़ लाया? ये वहां के सांसद, वहां के विधायक के बेटे, वहां के अन्य लोगों ने, जो कट्टरपंथी लोग हैं, उन लोगों ने जानबूझ करके, जैसे कभी गोधरा में किया था, ट्रेन को जलाया था, उसी तरह से संभल को जलाना चाहते थे।
सपा और वहां के सांसद का आरोप है कि पुलिस ने सीधी गोली चलाई है, वहां सर्वे की कोई जरूरत ही नहीं थी।
सर्वे की तो जरूरत थी ही। दुर्भाग्य रहा कि इस देश का प्रधानमंत्री नेहरू बन गए। सर्वे की जरूरत तो उन्नीस सौ सैंतालीस में बंटने के बाद ही सबको ठीक कर देने की जरूरत थी, लेकिन सर्वे की भी जरूरत है क्योंकि भारत के अस्तित्व पे खतरा पैदा हुआ है। ये तो वो काम कर रहे थे जैसे लग रहा था बांग्लादेश में घटना घटी, इन लोगों ने कहा था भारत में भी बांग्लादेश होगा, वही ये कर रहे हैं।
लेकिन कह रहे हैं कि जो पुलिस ने हत्या कर दी है लोगों की वहां।
पुलिस ने हत्या नहीं की, बल्कि वहां हत्या करवाया गया उन खास करके विपक्ष के द्वारा, सोची समझी रणनीति के द्वारा।
चलिए, बहुत धन्यवाद। तो गिरिराज सिंह जी का सीधा आरोप है कि वहां विपक्ष की वजह से ही दुर्घटना घटी है और गोली चली है। संसद भवन परिसर से विकास चंद्र।
और संभल में बवाल को लेकर कांग्रेस नेता सचिन चौधरी का भी बयान सामने आया। उन्होंने इसको लेकर सरकार और प्रशासन पर जमकर निशाना साधा है। क्या कुछ कहा सुनाते हैं आपको।
चार लोगों की मौत की खबर आ रही है, उनके परिवार के साथ संवेदना है और अगर पुलिस द्वारा या सरकार द्वारा उनकी मौत हुई है तो उनको मुआवजे की मांग करते हैं। और ये भी कहना चाहते हैं कि आज इक्कीसवीं सदी में जहाँ पे लोग दुनिया स्पेस में जा रही है, हम लोग हिंदू मुस्लिम पे लड़ रहे हैं, लड़वाए जा रहे हैं, ये कौन लोग हैं? मैं जनता से अपील करूंगा कि शांति बनाए रखें, सत्ता हमेशा नहीं रहती, सबको सब कुछ दिख रहा है। ये स्कीमें बहुत पुरानी हो चुकी हैं, सब कुछ प्रायोजित सा महसूस होता है, क्योंकि क्योंकि इक्कीस सौ उन्नीस सौ इक्यानवे अधिनियम के तहत जो पूजा स्थल जहाँ पे है वहीं रहेगा, उसके बाद इस तरह की याचिकाएं कौन लगा रहा है? ऐसा तो नहीं है कि संगठन से जुड़े हुए लोग हों, इनकी भी जांच होनी चाहिए।
और संभल हिंसा को लेकर कथावाचक देवकी नंदन ठाकुर ने भी इसे गलत ठहराया है और उन्होंने कहा कि प्रशासन की तरफ से जो दोषी हैं उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, जो कि एक मिसाल कायम करे।
मशहूर कथावाचक देवकी नंदन महाराज जी हमारे साथ में, उनसे बात करते हैं। सर ये बताइए, जिस तरीके से संभल में हिंसा हुई उसको लेकर के क्या कहना है आपका?
देखिए, संभल में जो हिंसा हो रही है, हुई है, ये अच्छी नहीं है, उचित नहीं है और इससे आने वाले भारत के भविष्य का पता लगाना चाहिए। ये बिल्कुल भी अच्छा विषय नहीं है और ये कोई सरकार वहाँ पर जांच नहीं करा रही, ये कोर्ट के आदेश हैं। तो जब कोर्ट के आदेशों को हम इस समय दो हज़ार चौबीस में पालन करते समय जब इतनी बड़ी हिंसा हो सकती है, तो आप दो हज़ार चौंतीस और दो हज़ार चौवालीस की कल्पना कीजिए कि भारत कैसा होगा। संविधान से ऊपर कोई नहीं है, कोर्ट के आदेशों से ऊपर कोई नहीं है, उसके बावजूद भी इतनी बड़ी हिंसा हो रही है। तो ये हम लोगों के लिए सोचनीय विषय है, ये सोचनीय विषय है कोर्ट के लिए भी, ये सोचनीय विषय है सदन के लिए भी, और ये सोचनीय विषय है आ, सांसदों के लिए भी, ये सोचनीय विषय है सनातनियों के लिए भी। इसीलिए तो हम सनातन बोर्ड मांग रहे हैं। हम सनातन बोर्ड क्यों मांग रहे हैं? सोलह नवंबर को जो इतनी बड़ी धर्म संसद दिल्ली में हुई है, धर्माचार्यों ने जो इतनी बड़ी मांग रखी है, हम धर्माचार्यों के विचारों को हल्के में न लें, क्योंकि धर्माचार्य जो है ना, वो इस देश का भला चाहते हैं।
और चलिए बढ़ते हैं आगे। झांसी से बड़ी खबर, जहां पर बाबा बागेश्वर धाम पदयात्रा करें, जिनके पदयात्रा में बहुत भारी भीड़ इस वक्त देखने को मिल रही है। पदयात्रा में लाखों लोग।